नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और स्वागत है आप सभी का CLAT and other law entrance examinations के इस चैनल पे। मैं हूं विजेंद्र सिंह चौधरी और आ गया हूं आपके सामने लेके फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन जो कि आपके CLAT के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। टॉर्ट से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और अगर जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हो और अगर वो हमारा स्ट्रांग नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी भाई, इसलिए गड़बड़ नहीं होने देंगे। आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूं आज मैं law of torts. आज मैं आपको law of torts के बारे में ऐसा इंट्रोडक्शन दूंगा, आपको टॉर्ट्स जो है लगेगा मजाक कि टॉर्ट इतना आसान होता है, टॉर्ट में क्या बस इतनी ही चीजें हैं जो समझने की जरूरत है, सिर्फ और सिर्फ एनालिटिकल थिंकिंग हमारी हम थोड़ी सी रिच कर पाएं और कॉन्सेप्ट्स को हम समझ पाएं, यही आज हमारा मोटिव रहेगा। Good evening sir, hello sir, कैसे हो आप? मैं बहुत बढ़िया हूं, तंदुरुस्त हूं, जबरदस्त हूं और आप लोगों के साथ में रहकर मैं और भी खुश हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आज आप लोगों के लेकर आ रहे हैं बिग सरप्राइज भैया CLAT 2024 एस्पिरेंट्स के लिए। और CLAT 2024 एस्पिरेंट्स को बता दूं, अब 150 क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों, अब आएंगे सिर्फ और सिर्फ 120 क्वेश्चन। आ गया है नोटिफिकेशन कंसोर्टियम ऑफ एनएलयू की तरफ से कि अब हम आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर लेंगे सिर्फ और सिर्फ कितने क्वेश्चंस का पेपर, 120 क्वेश्चंस का। तो 6 बजे आज हमारे साथ जुड़ना ना भूलें। बहुत सारे गिफ्ट हैम्पर सभी बच्चों के लिए हैं जो CLAT की तैयारी कर रहे हैं और जो एनएलयू का सपना लेके बैठे हैं, उन सभी के लिए एक बहुत बड़ा आज गिफ्टों का, गिफ्टों का हैम्पर ही हैम्पर है और बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है CLAT के एस्पिरेंट्स के लिए। जुड़ना ना भूलेगा 6 बजे। law of torts, देखिए law of torts को मैं आपको बहुत आसानी से समझाने की कोशिश करूं तो आपके सामने मैं स्क्रीन पे दूंगा कि मेन कंटेंट क्या है जिसके ऊपर हमें काम करने की जरूरत है, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनको हमें देखने की जरूरत है जो हमारे पूरे law of torts के अंदर काम आने वाले हैं। तो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहे। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज जिसके ऊपर हमें काम करने की जरूरत है, that is meaning and nature of tort. भैया हम सबसे पहले ये जानेंगे कि टॉर्ट का मतलब क्या होता है, उसका मीनिंग क्या है, नेचर क्या है, ये सारी की सारी चीजें जो हैं ये हमारा पहला टारगेट होगा। So this is the first topic we gonna talk about. Then the difference between tort and crime. देखिए दो तरीके के ऑफेंसेस हैं, एक सिविल रॉन्ग है और एक क्रिमिनल रॉन्ग है, एक टॉर्ट है और एक क्राइम है। हमें यह पता तो रहे कि भैया टॉर्ट क्या होता है, क्राइम क्या होता है। अगर ये दोनों चीजों के बीच का अगर जो अंतर है, जो बीच का फासला है, वो अगर हमारा क्लियर हो गया तो जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे तो हमें इतना पता होगा कि भैया ये सिविल रॉन्ग है, ये टॉर्ट है, ये क्राइम तो नहीं है। ठीक है, ये सारी की सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं सेकंड पॉइंटर के अंदर। Third is the essentials of tort. जब कोई भी चीज होती है, जैसे सपोज मैं बात करता हूं पनीर की सब्जी, मैं कहता हूं कि भैया मुझे, हम्म, क्या कह सकते हैं, हांडी पनीर खाना है, तो भैया हांडी पनीर के कुछ इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स तो होंगे।
तभी तो बनेगी हंडी पनीर। उसके अंदर भैया ग्रेवी होनी चाहिए, उसके अंदर प्याज की ग्रेवी होनी चाहिए, उसके अंदर मिर्च मसाला होना चाहिए, पनीर होना चाहिए, थोड़ा ऑयल डला हुआ होना चाहिए, बटर डला होना चाहिए। ये इंग्रेडिएंट्स हैं, ये सब डलने के बाद ही तो पनीर का सब्जी बन के आएगा बाहर। उसी तरीके से टॉट करने के लिए भी तो कुछ कुछ चीजें हैं जो हुई होंगी, वो अगर होंगी तभी टॉट है जो टॉट कहलाएगा, वरना वो टॉट नहीं कहलाएगा। उसी तरीके से क्राइम के भी कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो उसमें होंगे तभी उसको हम क्राइम कह सकते हैं। तो मैं ये सिखाऊंगा कि कौन कौन से इसेंशियल्स हैं जो अगर हैं तब आप उसको एक एक्ट को टॉट कहेंगे, एक ऑफेंस को टॉट कहेंगे। I hope I am clear with this. I want everybody to like this session और जुड़ जाइए। सर CLAT की न्यूज सुन के हम आप दोनों बहुत हैप्पी हो गए। बिल्कुल भैया, मजेदार खबर है ये, मुझे तो मजा आ गया। हाँ जी, मैं करवाऊंगा। Then is your general defence. देखिए क्या होता है, जनरल डिफेंस का मतलब यह है बेटा कि यूजुअली आप कोई भी ऐसा एक्ट करें जिस एक्ट के लिए आपको दोषी करार दिया जा सकता है, लेकिन उस एक्ट के अंदर आपको कुछ ऐसे एक्सेप्शंस मिल जाएं, कुछ ऐसे उसके अंदर तोड़ हो जिनसे आप बच सकते हैं, उन्हें कहा जाता है जनरल एक्सेप्शंस। तो ऐसा कोई भी सिविल रॉन्ग जिस सिविल रॉन्ग के लिए आपको कल्प्रिट नहीं दोषी किया जा सकता, आपके ऊपर डैमेजेस नहीं लगाए जा सकते, आपको हम यहां पे एक ऐसे एक्सेप्शंस की बात करने वाले हैं जिनसे आप बच सकते हैं। वो कुछ इंपॉर्टेंट जनरल एक्सेप्शंस हैं जो मैं यहां पे डिस्कस करने वाला हूं। Then the meaning of damages and kinds of damages. अब बात करता हूं कि जहां पे टॉट होगा तो डैमेजेस तो होने ही होने हैं। ये डैमेज वो नहीं है, फोड़ फाड़ वाला डैमेज नहीं है। यहां पे डैमेजेस का मतलब है कॉम्पनसेशन। मतलब जब आप किसी आदमी को अगर किसी प्रकार का कोई भी क्षति पहुंचाते हैं तो उसके बाद में आप उसको कंपनसेशन में जो डैमेजेस देते हैं, मैं उन डैमेजेस की बात कर रहा हूं। और कितने प्रकार के डैमेजेस हैं जो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल मैं बात करता हूं, किसी का सपोज कार भिड़ गई, तो कार भिड़ गई तो आप उसके लिए डैमेज में क्या देंगे? वो कहेगा भैया पच्चीस हजार रुपया लगेगा, आप उसको पच्चीस हजार रुपया दे दें, that is probably your damages. लेकिन मैं कहता हूं कि नहीं भैया, I want my car to be repaired, आप इसको जैसी थी वैसी करा दीजिए, it's a restitution. आप सेम जैसी कार थी वैसी आप कार करा के उनको दे देंगे, मतलब जैस कंडीशन में थी। तो these are all damages. ये किस कितने प्रकार के होते हैं, ये सारे के सारे डैमेजेस मैं यहां पे कवर करने वाला हूं, ठीक है, ओके। हाँ, टॉट का रियल मीनिंग क्या होता है और टॉट का फिल्मी मीनिंग क्या होता है, टॉट का घर में मीनिंग क्या होता है, टॉट का कोर्ट में मीनिंग क्या होता है, इन सारे मीनिंग्स का पूरा का पूरा हलवा साफ कर देंगे अभी तुम्हारे सामने, राइट now right away. सबसे पहला टॉपिक आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूं और वो है हमारा मीनिंग्स, ठीक है। जैसा आप लोगों ने कहा, हमारी एक बच्ची है, उन्होंने कह दिया, तो मैं आपको बता दूं, पहले टॉपिक्स डिस्कस कर लूं आप लोगों से।
किन किन के ऊपर मैं डिस्कशंस करने वाला हूं, ठीक है। Okay, now negligence, nervous shock, nuisance and then is your defamation, trespass, assault, false imprisonment, ये सारे के सारे क्या हैं? These are specific torts, ठीक है। इसके बाद में मैं बात करूंगा last but not the least, that is the liability. Liability में हम बात करेंगे strict liability, then is your absolute liability and then is your vicarious liability. अगर इतना आपने टॉर्ट में पढ़ लिया तो भैया सौ टका है, क्या है, हंड्रेड परसेंट टॉर्ट करेक्ट हो जाएगा, टॉर्ट से सवाल गलत नहीं होगा। आप लोगों का टॉर्ट का सवाल गलत नहीं हो सकता। आज शुरुआत कर रहे हैं इंट्रोडक्शन के साथ में। जैसे आप कभी कार खरीदने जाते हैं तो कार के शोरूम में घुसेंगे तो सबसे पहले क्या होता है, आप पूछेंगे भैया क्या क्या फीचर्स हैं बताइए जरा। वो बताएगा सर देखो पूरी लोहे की बनी है सर, चार टायर हैं इसमें, अलॉय व्हील है सर, और, और तो और अगर आप भिड़ गए तो सर आठ आठ एयरबैग फटेंगे जो आपको बचा लेंगे सर। दूसरी बात सर, आप लेन छोड़ रहे होंगे तो गाड़ी बोलेगी T T T T T, line में आ जा, लाइन में आ जा। ये सब फीचर्स हैं। तो ये सब फीचर्स बताए हैं मैंने टॉर्ट के कि हम इन सब के बारे में अब डिटेल में बात करेंगे। आज मेरा सेशन है इंट्रोडक्शन के ऊपर टॉर्ट के अंदर। I hope अब टॉर्ट समझने के लिए आप लोग तैयार हैं। क्या आप लोग टॉर्ट समझने के तैयार हैं? तो तुरंत के तुरंत लाइक बटन को दबा दें और लाइक के साथ में अपना थम्स अप दे दें, मुझे दिल दे दें कि हाँ सर हम तैयार हैं। आप तो बस अब शुरू कर दीजिए, टॉर्ट समझा दीजिए कि टॉर्ट होता क्या है। ये मुझे आप जल्दी से थम्स अप के थ्रू बता दीजिए, उसके बाद मैं शुरू करूंगा टॉर्ट को। लेकिन टॉर्ट शुरू करने से मैं आपको पहले बता दूं कि CLAT के एग्जामिनेशंस के अंदर सबसे बड़ा सेक्शन जो है वो है दो sections, legal and your current affairs. और करंट अफेयर्स का बैकलॉग जो है उसको पूरा करने के लिए मैं आप लोगों के लिए छह महीने का ऑलरेडी कंटेंट डाल चुका हूं। इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं बेटा, और आप लोगों के लिए लेकर आ जाता हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन जो है हमारा CLAT 2024 का क्लासिक बैच। अगर आपको यहां कानून की पढ़ाई पसंद आ रही है और आप चाहते हैं कि आप इन्हीं सब चीजों को डिटेल में पढ़ें, डिटेल में विथ प्रॉब्लम सॉल्यूशंस, किस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की, और ये सब अगर आप चाहते हैं मेरे साथ करना, वाई सेवन थ्री एट कोड है बेटा, इसे यूज करिए और हमारे बैच को ज्वाइन कीजिए। वहां पे मैं आपको बनाऊंगा ऐसा धुरंधर कि लीगल का एक सवाल गलत नहीं होगा, एक भी करंट अफेयर का सवाल गलत नहीं होगा। सत्तर पिचहत्तर नंबर तो सीधे घर से यहीं से लेके जा रहे हो आप मेरे से, ठीक है। तो जल्दी से आ जाइए, वाई सेवन थ्री एट कोड है हमारा, आप इस कोड को लगाइए और हमारे साथ तुरंत जुड़ जाइए और बेस्ट ऑफ बेस्ट फैकल्टी के साथ में आपकी CLAT की तैयारी जो है उसको सुदृढ़ कर लीजिए। अब बात करता हूं टॉर्ट के बारे में।
तो टॉट क्या होता है बेसिकली? टॉट बेसिकली एक क्या है, सिविल रॉन्ग है बेटा, ठीक है। दो तरीके के रॉन्ग है, एक क्रिमिनल रॉन्ग होता है, एक सिविल रॉन्ग होता है। यार देखो, पहली चीज तो ये है, मैं आप लोगों की डिमांड और आपकी इच्छा के हिसाब से सब कुछ करता हूं। यहां पे मेरे पास कॉन्करेंट व्यूअर अभी 50 है, हम दो दिन से देख रहे हैं 50 के ऊपर हम नहीं जा पा रहे हैं। क्या आप अपने दोस्तों तक ये बात नहीं पहुंचाते हैं कि हमारी क्लास शुरू हो गई है, भैया आप भी आ जाओ? अरे भाई, कानून की पढ़ाई करेगा तो भैया कम से कम खुद के लिए भी बचाव कर लेगा। ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। I want everybody to call their friends and family, आ जाइए भैया, हम ये सेशन देखेंगे अब, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं क्या है basically, it is a civil wrong. अब ये वर्ड कहां से आया है? तो ये लैटिन टर्म है टॉटम, वहां से निकल के आया है टॉट। और टॉटम का मतलब क्या होता है? टू ट्विस्ट। जैसे मेरी कलाई है ना, कलाइयां पहना दे मुझे हरी हरी चूड़ियां, वो वाली कलाइयों की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। उस कलाई को ऐसे मरोड़ दिया, फिल्मों में देखा होगा ना, हीरोइन जो होती है वो गुंडे का ऐसे मरोड़ देती है, ऐसा टेढ़ा कर देगी उसको, है ना। तो वो कलाई को जो मोड़ा उसने क्या किया है, टू ट्विस्ट कर दिया है। तो क्या किया हमने, किसी चीज को करना था कैसे और हमने उसको ट्विस्ट कर दिया, मतलब गड़बड़ कर दिया, ठीक है। गड़बड़ का मतलब ये होता है, आपको सिग्नल पे जाके गाड़ी को रोकना था, लेकिन आपने गाड़ी रोकी नहीं और आप गाड़ी को लेकर सीधे सीधे चले जा रहे हैं। सामने से एक मोहतरमा आ रही हैं जिन्होंने ताजा ताजा स्कूटी सीखी है और वो ब्रेक नहीं लगाना जानती हैं, ब्रेक लगाना जानती हैं लेकिन ऐसे सिचुएशन में ब्रेक लगाना भूल जाती हैं और वो कह रही हैं रुक जा रुक जा रुक जा, मेरे को ब्रेक लगाना नहीं आता, और वो धड़ाम से अंदर घुस गई हैं। गलती आपकी है भैया, आपने क्या कर दिया, ट्विस्ट कर दिया मामले को। सिग्नल आपका बंद हो गया था, आपको रुक जाना था, फिर भी आप आ गए और वो घुस गई मैडम, ठीक है, एक्सीडेंट हो गया, बात खत्म। आगे बढ़ते हैं, टॉर्ट फीजर। जब आप टॉर्ट पढ़ेंगे तो टॉर्ट के अंदर कुछ दो इंपॉर्टेंट एलिमेंट होते हैं, दो लोग जो बहुत जरूरी हैं, वो है, पहला है टॉर्ट फीजर, ठीक है। तो टॉर्ट फीजर कौन होता है? टॉर्ट फीजर होता है person who commits a tort. जैसे फॉर एन एग्जांपल, मेरे साथ संदीप बैठे हैं, नीतू, महीप, चंद्र प्रकाश और अमृता बैठी हैं, और हमारे साथ एक बच्ची है गौरी। गौरी बहुत ही अच्छा पढ़ती है, गौरी बहुत ही अच्छे आर्टिकल लिखती है और गौरी का प्रमोशन हो गया है। गौरी जो थी वो टीएल थी, टीएल से आज के दिन वो जो है एक कंपनी की डायरेक्टर बन गई है, प्रेसिडेंट बन गई है वो। अब गौरी जो है उसके बारे में महीप, चंद्रा, अमृता बैठ के करते हैं चुगली और बोलते हैं बहुत वाहियात लड़की है भैया, कुछ नहीं आता है इसको, बिल्कुल एकदम डफर है, जीरो है जीरो। और ये जो चार जने बात कर रहे हैं, इससे जो है हमारी गौरी जी की जो रेपुटेशन है वो क्या हो गई, हार्म हो गई। तो गड़बड़ कौन किया है यहां पे? Who is the tortfeasor? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि टॉर्ट फीजर कौन है यहां पे। यहां पे गड़बड़ कौन किया है? कौन है जो बेइज्जती कर रहा है हमारी प्यारी बच्ची की? कौन कर रहा है? जिसने अपनी मेहनत से उस मकाम को हासिल किया है उसको बिना मतलब तौहीन किया जा रहा है, उसकी बेइज्जती किया जा रहा है, उसकी रेपुटेशन को हार्म किया जा रहा है। कौन कौन है जो यहां पे गलत है? महीप और उसके साथ की जो पार्टी है वो गलत है या नहीं है? वो क्या है? वो टॉर्ट फीजर है या नहीं है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। रिया जी कह रही हैं कि महीप बहुत बड़ा टॉर्ट फीजर है इसके अंदर।
क्यों? क्योंकि ये बात छेड़ी ही महीप ने। महीप जो है वो टॉर्ट फीजर है यहां पे। बात समझ में आ गई बेटा, टॉर्ट फीजर कौन होता है? I hope it is clear with you. Tortious act, अब देखिए टॉर्टियस एक्ट क्या होगा। अब जो महीप ने जो कांड किया है अभी, वो है टॉर्टियस एक्ट। उसको इज्जत से कंपनी में काम करने आना चाहिए था, ये चुगली चागली करके किसी की बेइज्जती करने के लिए नहीं आना चाहिए था। तो जो इसने एक्ट किया है, ये एक्ट क्या है? ये है tortious act. That means it is wrong doing for which the person can be sued. और जो इसने गलत किया है उसके लिए हमारी गौरी जो है ना, वो इसको सू कर सकती हैं। किसको? महीप को सू कर सकती हैं। वो ये कह सकती हैं, hello Maheep, I will see you on the courts. और वहां पे हमारी गौरी जी का मैं वकील रहूंगा और मैं दलील पेश करूंगा और महीप जी को क्या करवा दूंगा, डैमेजेस दिलवा दूंगा। भैया दो करोड़ रुपया देना पड़ेगा, हमारी मैडम की रेपुटेशन हार्म हुई है कंपनी में, आपको दो करोड़ रुपया देना पड़ेगा। और महीप जी जो हैं वो तुरंत अपने रोल्स रॉय बेचेंगे और दो करोड़ रुपए लाके मुझे दे देंगे। मेरी क्लाइंट भी खुश, मैं भी खुश, महीप जी भी खुश, सब खुश। हा हा हा। और आगे बढ़ते हैं बेटा। प्लेंटिफ क्या होता है? मैंने कल ही आपको समझाया था, जो लास्ट हमारी क्लास हुई थी, प्लेंटिफ डिफेंडेंट क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। Okay, so person wronged and defendant कौन है? The accused of the wrong doing, ठीक है। जिसके साथ गलत हुआ है उसे प्लेंटिफ कहते हैं। प्लेंटिफ को मैंने समझाया था, प्लेंट जो प्लेंट फाइल करेगा वो कौन होगा? प्लेंटिफ। और जिसने प्लेंट फाइल कर दी, अब किसी के अगेंस्ट ही तो की होगी ना, ऐसे तो नहीं कहेगा कि मैं खुद चोर है भैया ले लो मेरी दलील ले लो, नहीं ना, वो कहेगा कि नहीं भैया कोई सामने वाला चोर है। तो आप क्या करोगे, जिसके सामने आपने जिसके अगेंस्ट लिखी है वो अब आदमी क्या करेगा, अपने आप को डिफेंड करेगा, इसलिए उसको कहते हैं defendant. I hope I am clear with this. अरे सर चुगलियां तो लड़कियां करती हैं। <laughs> रुपीज एक रुपीज ना दूं सर, गौरी ओनली वन रुपीज दूंगा। चलिए भैया गौरी जी बेटा आप मेरे से मेरे साथ हो तो मैं आपको दो करोड़ रुपया दिलाएगा, कोई टेंशन नहीं है। हाँ okay, I hope I am clear with this. यहां तक सारी चीज समझ में आ गई है तो जल्दी से थम्स अप दे दीजिए मुझे फटाफट से, ऐसे ठेंगा दिखा दीजिए कि आ गई है भैया बात, कि हमें यह समझ में आ गया कि टॉट क्या होता है सर, टॉट फीजर कौन होता है, टॉर्टियस एक्ट क्या होता है, प्लेंटिफ क्या होता है, डिफेंडेंट क्या होता है। अगर ये समझ में आ गया है तो अपना दिल यहां पे डाल दीजिए फटाफट से, दिल डाल दीजिए फटाफट से। चलिए उसके बाद में आगे बढ़ूंगा मैं, आपका दिल देखने के बाद आगे बढ़ूंगा। यहां पे पचास बच्चा है, पचास बच्चे का सभी का दिल चाहिए मुझे। I want everybody's heart here, come on come on. चलिए ओके, बहुत बढ़िया। चलिए भैया अब शुरुआत करते हैं कुछ लीगल टर्म्स के ऊपर। देखिए जो एक टॉट है ना, इस टॉट को जो है बेसिकली मैं ये कहता हूं कि इट इज अनकॉडिफाइड, ठीक है बेटा। अनकॉडिफाइड का मतलब क्या होता है? देखिए अनकॉडिफाइड का मतलब ये होता है, जैसे आपने आईपीसी देखा होगा, आपने सीआरपीसी देखा होगा, आपने एविडेंस एक्ट देखा होगा, आपने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट देखा होगा, है, ये सब के सब क्या है, कोडिफाइड है। वहां किस चीज में कोडिफाइड है? ये सेक्शंस के अंदर कोडिफाइड है। सेक्शन वन होगा, सेक्शन, सेक्शन थर्टी टू होगा, 72 होगा, 302 होगा, 307 होगा, 375 होगा, 376 होगा। ये क्या है? ये सब कोडिफाइड है। इनके लिए एक फिक्स कोड हमने जो है वो दायर कर दिया गया है कि भैया ये सारे लॉज जो हैं ये कोडिफाइड है, लेकिन टॉट अनकोडिफाइड है। मतलब को टॉट को हमने कहीं पे कोडिफाइड नहीं कर रखा कि अगर आप किसी गाड़ी बढ़ा देंगे तो आपको ये पनिशमेंट मिलेगी, ऐसा हमने कहीं पे लिखा हुआ नहीं है। ये बेसिकली क्या है, टॉट जो है ये it is based on precedents. किसके ऊपर बेस्ड है? It is based on precedents, और you can say जज मेड लॉ। जज made law is basically a is a tort. जो हमारे जज साहब होते हैं उनके थ्रू जो लॉज बनाए जाते हैं, जो उनको, अ, you know time down the line जैसे जैसे केसेस आते हैं उसके अकॉर्डिंग जो हमारे जजेस हैं वो जो लॉ को क्रिएट करते हैं वो बेसिकली टॉट होता है। ठीक है, अब बात करते हैं section two M of limitation act जो है इसके अंदर जो है हमको टॉट के बारे में लिखा हुआ मिलता है। ठीक है, टॉट का कोई अलग से कोई कोडिफाइड लॉ नहीं है। ठीक है, कहीं पे भी टॉट का कोई, अ, को हमने कोई एक्ट नहीं है जिसके अंदर टॉट के लिए सारे कानून कायदे लिखे हों, लेकिन लिमिटेशन एक्ट जो है, लिमिटेशन एक्ट जो है हमारा, ये इसके अंदर जो है सेक्शन टू एम जो है वो ये कहता है कि a civil wrong which is not just exclusively a breach of contract और a breach of trust is a tort. ठीक है, ये क्या कहता है, ये टॉट के बारे में वहां पे बताता है कि भैया या तो एक ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होगा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट समझ गए, मैंने आपके साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया कि भैया मैं आपको तीन महीने पढ़ाऊंगा, उसके लिए मैं आपसे पचास लाख रुपए लूंगा। ठीक है, क्योंकि मैं बड़ा टीचर हूं, मैं आपसे पचास लाख रुपए लूंगा, आप तीन महीने पढ़ाऊंगा। आप भी बहुत बड़े आदमी हो, आपने मुझको पचास लाख रुपया भेज दिया, मैं डेढ़ महीने पढ़ा के आपको और बीच में ही आपको छोड़ के चला गया। क्या हुआ, आपने अपनी तरफ का जो एक्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट था वो आपने पूरा कर दिया है। अब मेरी तरफ से भी क्या था, मेरी तरफ से भी परफॉर्मेंस पूरी होनी थी तीन महीने तक, मैं तो डेढ़ महीने में पढ़ा के निकल लिया। इसका मतलब मैंने क्या कर दिया बेटा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है। मेरी जो, मेरी जो ड्यूटी थी उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर पूरी करने की, उसको मैंने पूरा नहीं किया। इसका मतलब मैंने क्या कर दिया है, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है। And you have got all the rights to sue me now and get the damages from me. So that is breach of contract. तो breach of contract is different thing. Breach of contract नहीं होना चाहिए और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं होना चाहिए, ये दोनों चीजें नहीं हैं और उसके बावजूद ऐसी कोई गलत चीज जो कि सिविल रॉन्ग कहलाती है उसे कहते हैं tort. I hope I am clear with this. I hope I am clear with this. बात समझ में आ गई, समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं। सैलमंड साहब ने क्या कह दिया, सैलमंड साहब कहते हैं कि ये civil wrong which has unliquidated damages. अब ये कहोगे सर अब ये अनलिक्विडेटेड क्या होगा, पहले अनकॉडिफाइड कर रहे थे, अब अनलिक्विडेटेड पे आ गए। अनलिक्विडेटेड का डैमेजेस का मतलब ये होता है बेटा जिसका क्वांटम ऑफ डैमेज जो है वो आप डिसाइड नहीं कर सकते हैं, जिसको आप लिक्विडेट नहीं कर सकते हैं डैमेज को।
आप कुर्सी पे बैठ रहे थे, मैंने आपकी कुर्सी खींच ली और आपको पीछे जोर से चोट लगी, क्या मैं इस दर्द को कहीं पे लिक्विडेट कर सकता हूं क्या कि आपको साढ़े तीन किलो दर्द हुआ या पचास किलो दर्द हुआ? नहीं कर सकता ना भैया, नहीं कर सकता। इसीलिए जो भी हमारे टॉर्टियस एक्ट होते हैं ये बेसिकली अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं। इसके अंदर जब आपको डैमेज दिया जाएगा, जब आपको डैमेज प्रोवाइड किया जाएगा तो अनलिक्विडेटेड होगा। लिक्विडेटेड का मतलब यह है, जैसे फॉर एन एग्जांपल मेरे पास एक लाख रुपए है, ये लिक्विडेटेड है। ये क्या है? लिक्विडेटेड है। ये लिक्विडेटेड का मतलब क्या हुआ कि मैं एक लाख रुपए को सौ सौ रुपए के नोट में भी बदल सकता हूं, मैं इसको पांच सौ के नोटों के अंदर भी तोड़ सकता हूं, दो हजार के नोटों में भी इसको तोड़ सकता हूं, लिक्विडेट कर सकता हूं इस पैसे को, ठीक है, लिक्विडेट कर सकता हूं। लेकिन जो सिविल रॉन्ग होता है वो अनलिक्विडेटेड डैमेज होते हैं। यहां पे प्री डिसाइडेड डैमेजेस नहीं है कि भैया ये डैमेज इसके लिए आपको मिलेगा, ये अनलिक्विडेटेड डैमेज यहां पे प्रोवाइड होगा, ठीक है, which is not just exclusively the breach of contract और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। ये दोनों चीज से हटके जो है उसे कहेंगे हम क्या, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और सॉरी टॉट कहेंगे। I hope I am clear with this. यहां तक की कहानी किस किस को समझ में आ गई है, कृपा करके थम्स अप दे दें, जल्दी से दे दें। नहीं बेटा, लिक्विडेटेड का मतलब होता है फिक्स है, चीज को आप क्वांटिफाई कर सकते हैं कि हाँ भैया मैंने कहा कि मुझे आ, गौरी को एक लाख रुपया देना है, लिक्विडेटेड है भैया, एक लाख रुपए मतलब एक लाख रुपए। लेकिन टॉट के अंदर अनलिक्विडेटेड होता है। ये हो सकता है आपने जो एक्ट किया, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं बात करता हूं, आपने केस सुना होगा अपने अरविंद केजरीवाल जी का। अरविंद केजरीवाल जी ने कपिल सिब्बल जी के अगेंस्ट जो है डिफेमेटरी वर्ड्स बोल दिए गए, जिसके लिए हमारे कपिल सिब्बल जी ने जो है कोर्ट के अंदर जाके केस कर दिया। कोर्ट के अंदर जब केस किया तो उस केस के अंदर पता चला कि भैया डिफेमेशन के अंदर दो पॉसिबिलिटीज हैं बेटा, it is a civil wrong also, it is a criminal wrong also. आप चाहें तो उसके लिए सिविल पिटिशन भी फाइल कर सकते हैं, आप क्रिमिनल पिटिशन भी फाइल कर सकते हैं, ठीक है। तो सिविल के अंदर क्या होगा, आपको डैमेजेस मिलेंगे, क्रिमिनल के अंदर क्या होगा, आपको पनिशमेंट मिलेगी, सजा मिलेगी, जेल मिलेगी और आपको फाइन लगेगा। जैसे राहुल गांधी जी के साथ में हुआ, राहुल गांधी जी के अगेंस्ट डिफेमेशन का क्या था, क्रिमिनल केस था, लेकिन कपिल सिब्बल जी ने क्या किया, कपिल सिब्बल जी ने उसके ऊपर सिविल केस किया और सिविल केस के अंदर उन्होंने उनसे क्या मांगे, आठ करोड़ रुपए मांगे कि मेरे को आठ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है, मेरी इतनी बेइज्जती हुई है, पैसा तो देना पड़ेगा ना भाई। इसे कहते हैं बेटा अनलिक्विडेटेड डैमेजेस। लेकिन अगर वहीं पे हमारे संदीप दहिया जी, अगर संदीप दहिया जी अगर जाके कोर्ट के अंदर केस कर दें और कोर्ट के अंदर केस कर दें कि भैया मेरे को तो उमंग साहब जो हैं उन्होंने मुझे बहुत गलत सलत बोल दिया है पूरी जनता के सामने, मेरी बेइज्जती हो गई है, मेरी रेपुटेशन हार्म हो गई है, तो क्या हमारे भाई साहब जो है वो आठ करोड़ रुपया मांग सकते हैं? नहीं ना, ये वैल्यू करेगा आपके अकॉर्डिंग टू योर रेपुटेशन, ठीक है। अब इनको अपन डिटेल में भी बात करेंगे बेटा, यहां तक समझ में आ गई कहानी तो मैं आगे बढ़ूंगा। हाँ जी, यहां तक बात समझ में आ गई है तो बात करूंगा टॉट और क्राइम के बारे में बेटा।
देखिए टॉर्ट और क्राइम जो है ये बेसिकली दो ऐसे रॉन्ग्स हैं जिसके अंदर बहुत बड़ा ब्लंडर वाला डिफरेंस है। क्या है? ब्लंडर वाला समझ है। आपको एक एक चीज को बहुत माइन्यूटली समझने की जरूरत है। पहला, ये सिविल ऑफेंस होगा और दूसरा क्या है, it is not civil but it is a wrong against the society. किसके अगेंस्ट है ये? ये सोसाइटी के अगेंस्ट है और ये पर्सन के अगेंस्ट है, ठीक है, पर्सन और ग्रुप ऑफ पर्सन, ठीक है, ओके। ये, ये बेसिकली एक डिफरेंस हो गया सबसे पहला। So tort interferes with another person और देयर प्रॉपर्टी। जब आप किसी के पर्सन के, आ, किसी राइट्स के अंदर या उसकी प्रॉपर्टीज के अंदर इंटरफेयर करते हैं तो आप टॉर्ट कर रहे हैं। लेकिन वहीं पे if wrong doing that affect the civilised society and falls under the law of state और फेडरल गवर्नमेंट, तो वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा क्रिमिनल ऑफेंस। जैसे suppose X raped Y, so यहां पे एक्स रेप्ड वाई के अंदर जब कोर्ट के अंदर केस जाएगा तो it would be X versus state of Bihar, state of UP, state of Rajasthan. क्यों? क्योंकि यहां पे वाई की तरफ से कौन लड़ रहा है? स्टेट लड़ रहा है। कौन लड़ रहा है? स्टेट लड़ रहा है, क्योंकि that is against the civilised society. I hope I am clear with this. लेकिन अगर यहीं पे अगर आप सिविल के अंदर बात करेंगे तो सिविल के अंदर होगा क्या? X versus X versus Y. यहां पे दोनों पार्टीज ही केस के अंदर पार्टी होंगी। आगे बात करते हैं बेटा, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम, ठीक है, majority of the time tort कब अकर होता है? It occurs because result of the care, carelessness. जब आप कोई केयरलेसनेस करते हैं, जैसे सपोज मैंने कहा कार एक्सीडेंट हो गया, तो वो केयरलेसनेस के कारण हुआ है, राइट। यहां पे क्या है? यहां पे इंटेंशन है। क्या है? यहां पे इंटेंशन है, पर्पस है। मुझे, मुझे रिया अवस्थी को मारना है, मुझे रिया अवस्थी को मारना है, ये मेरा पर्पस है। उस पर्पस के लिए मैं क्राइम को क्या करता हूं? कमिट करता हूं। लेकिन मेरी गाड़ी रिया जी की गाड़ी से भिड़ गई, इसमें कोई पर्पस नहीं था भैया, इसमें पर्पस नहीं था, ये मैं केयरलेसनेस था, मैं मोबाइल चला रहा था, अचानक से रिया जी ने ब्रेक मारा और मैं मोबाइल के अंदर ही हूं, लवली हो रखा हूं, और मैंने धड़ाम से पीछे से गाड़ी बढ़ा दी, right. This is basically a difference between these both. किसके अंदर? क्राइम और आपके टॉर्ट के अंदर। Now torts are presented in the civil court whereas they are presented in the criminal court, जो कि आपका सबसे पहला कोर्ट होगा आपका सेशन कोर्ट, जहां पे आपके क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स स्टार्ट की जाती हैं। ठीक है बेटा, ओके। आगे बात करते हैं, इफ फाउंड रिस्पॉन्सिबल, अगर आपका केस जब चल रहा है और केस के बाद पता चलता है कि आप गलत हैं, तो फिर क्या मिलेगा? द डिफेंडेंट, जो मैंने आपको कहा प्लेंटिफ कौन है? जो प्लेंट फाइल करता है, और डिफेंडेंट कौन है? जो उस केस को डिफेंड कर रहा है। So the defendant must pay the court determined damages और कंपनसेशन। तो जो डिफेंड कर रहा था वो डिफेंड नहीं कर पाया, वो गलत करार हो गया, और उस सिचुएशन के अंदर हमारे डिफेंडेंट को क्या करना पड़ेगा? जो भी कोर्ट कंपनसेशन या डैमेजेस बताएगा वो डैमेजेस और कंपनसेशन उसको पे करना ही पड़ेगा।
I hope I am clear with this. बात समझ में आ गई बेटा? आगे बात करता हूं, क्राइम में क्या होगा? The defendant will be sentenced if the found, if the person who has been, uh, accused of found guilty. अगर यहां पे गिल्टी फाउंड हो गया तो यहां पे पनिशमेंट के तौर पे सेंटेंस मिलती है, यहां पे सजा मिलती है, जेल जाना पड़ता है, और यहां पे क्या देना पड़ता है? यहां पे डैमेजेस देना पड़ता है, कॉम्पनसेशन देना पड़ता है। यहां पे ऐसा नहीं है मैंने रिया जी का मर्डर कर दिया और मैं रिया जी के लिए कह देता हूं कि ठीक है रिया कितना कमाती थी, ठीक है पंद्रह हजार रुपया, कितने साल कमाती, चालीस साल कमाती, चालीस साल इंटू पंद्रह हजार कर दीजिए और उसका कंपाउंड इंटरेस्ट लगा दीजिए, कितना हो गया, ठीक है सत्तर लाख रुपया, ठीक है आप मुझसे पचहत्तर लाख रुपए ले लीजिए, खत्म करिए ना किस्से को। नहीं भैया, you have done a act which is against the society, you will be sentenced to the jail. ये डिफरेंस है बेटा क्राइम के अंदर और हमारे टॉट के अंदर। बताइए कोई ऐसा जिसको क्राइम टॉट का डिफरेंस नहीं समझ में आया? जल्दी से बता दीजिए ऐसा कोई जिसको क्राइम और टॉट के बीच का डिफरेंस नहीं समझ में आया, तुरंत लिख दीजिए मुझे यहां पे। बेटा कॉन्ट्रैक्ट वर्सेस मर्डर क्या पूछ रहे हो आप, समझ नहीं पा रहा हूं मैं। एसएसटी मस्ती क्लास, मस्ती थोड़ी करनी है बेटा, काम करना है। जल्दी बता दीजिए, I want everybody to tell me यार, आप लोग के कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं I teach on the basis of my students comments. अगर आपको टॉट और इसके बारे में अच्छे से समझ में आ गया है, यस सर, तो क्रिस्टल क्लियर है मामला, तो ही यस लिखिएगा। अगर छोटू सा भी डाउट है तो पूछिएगा भाई, पूछिएगा। I want everybody to answer it. 40 के 40 बच्चे जो है यहां पे बताएंगे मुझे कि क्लियर है कि नहीं है। स्पैमर कह रहे हैं I didn't understand. बेटा देखो सिंपल सी कहानी है, बहुत सिंपल सी बात है। एक पर्सन उसने एक रॉन्ग किया, अगर वो रॉन्ग सोसाइटी के अगेंस्ट है, जैसे for an example murder, rape, theft, dacoity, fraud, चार सौ बीसी, ये सब क्या है, सोसाइटी के अगेंस्ट है। अगर आपने ऐसा किया तो आपके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स जाएंगी, आपको क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स के थ्रू आपकी ट्रायल चलेगी। और आपको अगर गिल्टी फाउंड किया गया, मतलब अगर जज साहब ने ये आपके फाइनल वर्डिक्ट के अंदर ये कहा कि आप गिल्टी हैं, तो आपको बेटा सजा मिलेगी जेल की। वहीं पे आपने ऐसा एक्ट किया जो कि रॉन्ग है और वो क्या है, सिविल रॉन्ग है, उस सिचुएशन, सिचुएशन के अंदर क्या होता है, अगर आप आखिरी के अंदर डिसाइड किया जाता है कोर्ट के थ्रू और आपके अगेंस्ट ये पता चलता है कि आपने गलत किया है, तो बेटा वहां पे सामने वाली पार्टी को क्या, सामने प्लेंटिफ को आप क्या दोगे, आप कॉम्पनसेशन दोगे। कॉम्पनसेशन का मतलब है पैसा। बस ये एक मूल, मूलभूत फर्क है पूरा का पूरा। जो लोग नए जुड़े हैं कृपा करके सेशन को लाइक कर दें और हमारे साथ आगे जुड़े रहें। ठीक है बेटा, ओके। अब समझ में आ गया बच्चा? अब आ गया है, आ गया है क्या बेटा?
अगर आ गया है तो मैं आगे बढ़ूंगा, है ना। अब बात करते हैं, देखिए इसी को थोड़ा सा और डिटेल में समझाने की कोशिश करूं तो करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं जिसके बाद पता चलेगा कि ये टॉट टॉट ही है। तो सबसे पहला तो ये है कि tort is a private wrong, ठीक है। क्या है? प्राइवेट रॉन्ग है जो कि वॉयलेट करता है किसका? इंडिविजुअल्स और ग्रुप ऑफ लीगल राइट्स, ठीक है। जैसे सपोज आप एक सोसाइटी के अंदर रहते हैं, एक बिल्डिंग है, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उसके अंदर रहते हैं। जैसे सपोज मैं बात करता हूं अमृता की, अमृता, आदित्य, यदुवंशी, अंजुम, ये सब एक सोसाइटी के अंदर रहते हैं, ठीक है। एसएसटी मस्ती क्लासेस वाला भी उसी सोसाइटी में रहता है। लेकिन जो अदिति है वो डांस वांस करने की बहुत शौकीन है और वो रात को 10 बजते ही उसको गाना बजाती है, जोर जोर से डांस करती है, I am a disco dancer, ऊ ऊ ऐसे करके जोर जोर से डांस करती है, जोर जोर से गाना बजाती है। अब उसके अंदर बेटा आप सब लोग की नींद खराब होती है। आप सब लोग मेरी तरह बेचारे काम करने वाले लोग, सुबह से शाम बहुत बहुत मेहनत करने वाले लोग, शाम को आके घर आके सोने का मन करता है और वहां सोएंगे कहाँ? वहां तो अमृता जी तो डांस कर रही है गाना बजा के। अब इस सिचुएशन में क्या हो रहा है, ग्रुप ऑफ पीपल जो है उनके आप क्या है, उनके आप लीगल राइट्स को क्या कर रहे हो, डैमेज कर रहे हो, इन्फ्रिंज कर रहे हो, आप उनको परेशान कर रहे हो। तो यहां पे क्या किया आपने, आपने क्या वॉलेट किया है, आपने रॉन्ग जो किया है वो पर्सनल रॉन्ग किया है, किसके अगेंस्ट, इंडिविजुअल्स और ग्रुप ऑफ लीगल राइट्स को आप क्या कर रहे हो, आप वहां डैमेज कर रहे हो। This is all about it. आगे बढ़ते हैं बेटा। The individual who commits the tort is referred to as tortfeasor or wrongdoer. अब यहां पे गाना बजाना, डांस वांस करना जो हमारी अमृता जी कर रही हैं वो है हमारी टॉर्टफीजर। कौन है? अमृता नंदी जी जो है वो है टॉर्टफीजर यहां पे, ठीक है। सर मुझे आपका बैच ज्वाइन करना है। बेटा अगर आपको बैच ज्वाइन करना है, वाई सेवन थ्री एट कोड है, आप इस कोड को लगाइए और हमारा बैच ज्वाइन कर लीजिए। अभी छः बजे आप हमारे साथ जुड़िएगा, हम आज नया तोहफा लेके आ रहे हैं, उसके अंदर अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो थोड़ा सा प्रॉफिट और हो जाएगा आपका। मेरी तरफ से आपको एक्स्ट्रा एड ऑन डिस्काउंट है बेटा। कोड याद रख लीजिएगा वाई सेवन थ्री एट, ताकि आप मेरे पास ही पहुंचेंगे, कहीं और नहीं पहुंच पाएंगे, डायरेक्टली मेरे पास। Okay, Y seven three eight is the code. Now the civil court is the venue for tort trials. ये वेन्यू शादी वाला नहीं है, जैसे अपन किसी की शादी का कार्ड आता है तो उसमें क्या लिखा होता है, the venue for the dinner is Taj hotel. यहां पे अगर आपने टॉट कर दिया तो आपकी वेन्यू कौन सी होगी ट्रायल की, वो होगी बेटा सिविल कोर्ट। लेकिन अगर आपने डकैती कर दी तो आपकी जो वेन्यू है वो सिविल कोर्ट ना होके आपकी क्या होगी, आपकी सेशन कोर्ट होगी। बात समझ में आ गई? आगे बढ़ता हूं। टॉर्ट लिटिगेशन जो होती है ये कंपाउंडेबल है, मतलब आप चाहो तो भैया इसको कंपाउंड कर सकते हो, वापस ले सकते हो। मैंने केस कर दिया आपके ऊपर और पता चला कि यार ठीक है यार, आप अच्छे इंसान हो, गरीब इंसान हो यार, नहीं हो पाएगा आपसे, तो मैंने क्या कर दिया, कंपाउंड कर लिया, विड्रॉ कर लिया उस केस को, उठा लिया वापस। लेकिन अगर आपने मर्डर कर दिया और फिर आपके मर्डर के चार्जेस के अंदर केस चल रहा है, आप वापस से उठा लेंगे क्या केस को? नहीं उठा पाएंगे ना भैया।
ये फर्क है। So litigation is compoundable which implies that the complainant has the option of withdrawing his lawsuit. बात समझ में आ गई? आप अपना लॉ सूट है उसको विड्रॉ कर सकते हैं। दूसरा है tort is a type of infringement और breaking of provisions of a law. ठीक है, बेसिकली इसमें लॉ के प्रोविजंस हैं, उन्हीं को आप ब्रेक कर रहे हैं, और साथ के साथ में एग्रीमेंट है, कोई सपोज कोई एग्रीमेंट है आपका, उसको ब्रेक डाउन कर रहे हैं आप, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट हमारा लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से गवर्न होगा, वो यहां पे नहीं होगा। टॉर्ट डिफरेंट थिंग है, लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट अलग है भैया, ठीक है, और अदर देन कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, ये, ये, ये बहुत जरूरी है, ठीक है, okay. Now the person's right और दी सिविल रॉन्ग, ये सारी चीजें अगर इंक्लूड करती हैं तो फिर हम क्या कहेंगे कि आपने टॉर्ट कर दिया है, टॉर्ट कर दिया है, राइट। किसी को कोई डाउट, कोई सवाल, कोई शक, टॉर्ट के अंदर कोई शक, या फिर टॉर्ट छप गया है माथे पे कि अब हम टॉर्ट को कभी भी गलत नहीं होने देंगे? अगर ऐसा है तो एक प्यारा सा, प्यारा सा दिल और आप लोगों का एक छोटा सा मैसेज लिख दीजिए, सर हमें समझ में आ गया और साथ में मजा आ गया। जल्दी से लिख दीजिए भाई, फटाफट से लिख दीजिए। फिर आप लोगों को मैं बताता हूं एक और चीज, एक और चीज जो ये है आपके टॉर्ट को थोड़ा सा नीट एंड क्लीन और अच्छा समझा देगी आपको। विकास अंजलि चलो गए आज ताज होटल, हाँ हाँ, नो सर, क्रिस्टल क्लियर, साथ में क्या बात है, बहुत बढ़िया। देखिए बेटा, अब आपके सामने मैं लेकर आया हूं कुछ ऐसे पिक्चर्स जो आपको एक्सप्लेन करेंगे कि क्या होता है टॉर्ट। ये देखिए, ये कार जो है, ये कार कहां भिड़ी? यहां पीछे से भिड़ी और इधर से क्या है, बम्पर नीचे गिर गया, ठीक है। ये है हमारे महीप जी और ये है हमारी अमृता जी, ठीक है। अ, अमृता जी के ये दोस्त हैं, अमृता जी के दोस्त हैं, राज नाम है इनका, ठीक है। ये है राज जी। अमृता जी अंदर बैठी हैं, उतरी नहीं है, वो बड़ी बड़ी मैडम है, वो नहीं उतर पाई हैं अभी तक। यहां पे महीप जी कह रहे हैं, ए, तूने मेरी गाड़ी फोड़ी भाई, तेरे को पैसा लगेगा, अब खर्चा देना पड़ेगा। तो यहां पे जो ये है, इन्होंने क्या बोला, ओ you have struck my car, I will sue you. ये है बेटा टॉर्ट। ये क्या है? ये है बेटा टॉर्ट, ये है सिविल रॉन्ग। बात आई समझ में? इतनी देर बातें कर रहे थे, अब एग्जाम्पल से समझिएगा। ये है हमारे महीप साहब, ये कौन है? ये है महीप। और ये लोग कौन है? ये इनके साथ वाले लोग हैं। इन ये लोग क्या कर रहे हैं? ये लोग क्या कर रहे हैं? चुगली कर रहे हैं।
इनकी बदनामी कर रहे हैं। किसकी बदनामी कर रहे हैं? इन भाई साहब की बदनामी कर रहे हैं। और वो बदनामी कहां पे आई है? वो बदनामी अखबार में आ गई है। कहां पर आ गई है? अखबार में आ गई है। तो दो प्रकार के डिफेमेशन होते हैं बेटा, एक जो आप पब्लिश करके किसी को डिफेम करें, और दूसरा कौन सा होता है ये जरा लिख दीजिए मुझे। एक तो वो है जो आपने अखबार में लिख दिया, सपोज ये अखबार में आ गया, ठीक है, तो it is, it is written, ठीक है, तो अगर रिटन है तो क्या होता है, और अगर ये रिटन ना होके मुंह से बोला जाता, जैसे फॉर सपोज टीवी एंकर ने बेइज्जती कर दी, या फिर आपके लिए कोई पॉडकास्ट आ गया, ये सब कहां है? ये सब है, ये सब है हमारा मुंह से बोला हुआ, ठीक है। एक है लिखा हुआ। तो दो तरीके के होते हैं बेटा, एक तो होता है स्लेंडर, एक होता है आपका लिबल, ठीक है। ली से याद रखिएगा लिखित, लिखित में जो भी काम होता है वो होता है लीबल, और स्लेंडर को याद रखिएगा स्पीक, स्पीक बोल के जो भी होगा वो होगा आपका, आपका स्लेंडर। बात खत्म, बात समझ में आ गई? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार बच्चे हैं मेरे आज के, मजा आ रहा है मुझे आप लोगों को पढ़ाने में, बहुत ज्यादा मजा आ रहा है बेटा। ये देखिए, ये इंटेंशनल टॉट है, ये देखिए आप, है ना, ये मैडम जो है ये बैठने वाली थी, और ये बैठने वाली थी, आज ये बहुत बढ़िया सी एकदम स्कर्ट पहन के आई हैं, टोपा टोपी लगा के आई हैं, फूल फाल लटका के आई हैं। ये मैडम चिढ़ गई, बोले ओ you looking beautiful how. तो मैडम जैसे ही बैठने वाली थी, इन्होंने उनकी कुर्सी हटाई, कुर्सी हटाई, मैडम गिरी धड़ाम से, टोपा गिरा दूर, फूल गिरे दूर, मैडम की कमर हो गई डैमेज और मैडम जो हो गई बीमार, ठीक है। ये क्या किया है? इंटेंशनल टॉट है बेटा। अब ये जो दूसरी मैडम है, इनके ऊपर जो है आप केस करके इनसे क्या ले सकते हैं? डैमेज ले सकते हैं। कौन ले सकते हैं? ये मोहतरमा जिनकी टोपी गिर गई है साइड में। अब बात करता हूं दूसरी एक और चीज के बारे में, वो है किसके बारे में? असॉल्ट और बैटरी के बारे में। ये बस इतना ही, मैं इन सब चीजों को बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा, अभी सिर्फ ऊपर ऊपर से समझा रहा हूं, ठीक है। ऊपर ऊपर से समझ में आ रहा है तो मजा आ रहा होगा, है ना। अब यहां पे बेटा ये आदमी जो है ये अपनी पत्नी को चांटा मारने वाला है। क्या करने वाला है? चांटा मारने वाला है। ऐसे दिखा रहा है, मारूंगा एक चांटा। ये क्या है? असॉल्ट है। असॉल्ट का मतलब, असॉल्ट का मतलब होता है एप्रीहेंशन। असॉल्ट से याद रखिएगा एप्रीहेंशन। जैसे ही आपको डर लगता है कि ये अब मुझे मार देगा, इसे कहते हैं असॉल्ट। जिस समय आपके दिल के अंदर ये एप्रीहेंशन आ जाए कि ये आदमी मुझे मारेगा, इसे एप्रीहेंशन कहते हैं, इसे असॉल्ट कहते हैं, याद रखिएगा। लेकिन ये आदमी जिसने चांटा दिखाया और चांटा दिखाने के बाद चांटा लगा भी दिया, जैसे इन भाई साहब ने पहले तो डांग दिखाया, ठीक है, एक मूसड़ दिखाया, मारूंगा मूसड़ से एक तेरे को, ठीक है, तब तक तो असॉल्ट था, लेकिन जैसे ही इन्होंने पीठ पे बछीड़ा दिया एक जोर से, ये क्या हो गई? बैटरी हो गई। बैटरी को किससे याद रखेंगे? बैट से। किससे याद रखेंगे? बैट, बैट।
बैट से क्या करते हैं अपन, बैट से मारते हैं छक्का, तो क्या करेंगे, बैटरी का मतलब मार दिया, ठीक है। और असॉल्ट का मतलब क्या है, एप्रीहेंशन, डर लग रहा है। जहां तक डर लग रहा है आपके साथ असॉल्ट हुआ है, और जब आपको आपकी पिटाई हो गई है, आपके लग गए हैं छित्तर, उस टाइम पे हम कहेंगे इसको बैटरी। बस बेटा इतना ही काम था, इतना ही था। इसको हम आज टॉट के इंट्रोडक्शन को जो है समझे होंगे। आपको टॉट के बारे में आज काफ़ी हद तक समझ में आया होगा कि टॉट होता क्या है, किस तरीके से टॉट को हम परफॉर्म करते हैं, टॉट में क्या-क्या चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। ये सब कुछ अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए ना बेटा, तो फिर जब टॉट से रिलेटेड कोई भी अगर आपका, अ, पैसेज आएगा ना, उस पैसेज के अंदर आपको डरने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। और CLAT वाले बच्चों के लिए बहुत बड़ी सौगात है, वो है हमारा बैच। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ जुड़ना चाहें और पेड के अंदर पढ़ना चाहें तो आप हमारे एप्लीकेशन पे जा सकते हैं। एप्लीकेशन पे जाके या फिर वेबसाइट पे जाके, जैसे मैं आपको सिखा देता हूं कि हमारी वेबसाइट पे किस तरीके से परचेज किया जा सकता है हमारा कोर्स, तो वो कुछ इस प्रकार से आप देख लीजिएगा, आपके लिए आसान हो जाएगा जब आप परचेजिंग के लिए जाएंगे तो आप लोगों को ये देखिए, ये आपका एक गूगल है, गूगल पे आप जाके Adda247 लिखेंगे तो ये सबसे पहला आपको दिखाई देगा हमारा, अ, अ, Adda247 का टैब। यहाँ पे आप ऑल कोर्सेज में क्लिक करेंगे तो ऑल कोर्सेज के अंदर आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। अभी ये रिफ्रेश हो रहा है, let me check what is wrong with it. Okay, one second, one second, all courses. अभी ये ऑपरेशन में कोई दिक्कत है, इंटरनेट शायद स्लो होगा। तो अगर आप यहाँ ऑल कोर्सेज पे टिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट्स मिलेगा। अंडर ग्रेजुएट्स में जाने के बाद में आपको बेटा लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स मिलेंगे। Click on law entrance exam, you will get the options of the law entrance examinations. Tap on CLAT, CLAT पे टैप करिएगा और तुरंत के तुरंत आपको नीचे हमारा कोर्स दिखाई देगा, that is, uh, you know 2.0, classic 2.0। और कुछ नई सौगात है वो अभी 6 बजे आ रही है, तो जुड़ जाइएगा, तब आपको हम बताएंगे कि और क्या कुछ नया मिल सकता है। और कोड बिल्कुल मत भूलिएगा बेटा, ठीक है। कोड जो है वो है आपका Y738। ये देखिए यहाँ पे आप आएंगे, ये रहा आपका लॉ एंट्रेंस एग्जाम, ये रहा आपका CLAT, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आपका CLAT क्लासिक 2.0 बैच। देखिए ये बैच, अ, बयालीस हजार रुपए का है जो कि 10,500 में आ रहा है। और जब आप बाय now पे जाते हैं और अगर आप जो मैंने कहा जादू होता है Y738, जब ये लगाएंगे तो बेटा ये 9,660 रुपए का हो गया। ये डिस्काउंट आपको इसी कोड से मिल सकता है। तो एसएसटी आप जो पूछ रहे थे कैसे लेना है, तो बेटा ऐसे लेना है, ठीक है। हाँ, अब इसके बाद आंसर दूंगा मैं हमारी अमृता बच्चे का। बोलो अमृता बेटा, बोलो बोलो बोलो, सवाल जल्दी से लिखो वापस से।
हेलो सर, एमएचसीटी 2024 का न्यू बैच कब शुरू होगा? बेटा एमएचसीटी 2024 का बैच जो है वो बहुत जल्द इसी महीने के अंदर शुरू होने वाला है और आप लोगों के लिए हम लेकर आ रहे हैं 2024 एमएचसीटी भी। क्यों? क्योंकि हमारा एमएचसीटी का बच्चा रेगुलर हमसे पूछ रहा है कि हम अभी से तैयारी शुरू करना चाहते हैं। सर टीचर्स कभी मारते हैं तो वो बैटरी होगा? <laughs> बेटा देखो, whenever if somebody beats you, if somebody, uh, hurts you through any external force, it is battery. ठीक है, ये बैटरी है। लेकिन जो टीचर आपको मारते हैं, माँ बाप आपको मारते हैं, इसको आप बैटरी के अगर तरह लेंगे तो आप तो रोजाना कोर्ट के अंदर मिलेंगे भैया। आपको सर ने मारा, I will see you in courts now, you have done battery, I want damage. ठीक है, सो बैटरी मैंने कॉन्सेप्ट समझा दिया है आपको, आप इसको कोरिलेट अपने मम्मी पापा से या टीचर्स के साथ मत करिएगा। अमृता मेरे प्यारे बच्चे, आप तो बहुत प्यारी बच्ची हो। हाँ ओके ठीक है, इसी के साथ आप लोगों से लेता हूं अलविदा। जय हिंद, जय भारत, टाटा बाय बाय। अपने घर वालों का करिए इज्जत, अपने देश के करिए रेस्पेक्ट, अपने राष्ट्रगान का करिए रेस्पेक्ट, और साथ के साथ करिए जोर जोर से पढ़ाई ताकि CLAT का सपना हो पूरा। और मेरे साथ रोजाना जुड़े रहिए 4 से 5। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।